Hello friends, study with Mayank के करंट अफेयर सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 8 जनवरी 2021। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, भारत और किस देश ने मध्यम रेंज की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल MRSAM रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? Option A Nepal, option B Israel, option C चीन, ऑप्शन डी रूस। देखिए, भारत और इजराइल ने मध्यम रेंज की सतह से हवा में मार करने वाले मिसाइल MRSAM रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। दोनों देशों ने अपनी युद्धक क्षमता को क्षमताओं को बढ़ाने के लिए संयुक्त रूप से इस प्रणाली को विकसित किया है। इसका मकसद शत्रु विमान से संपूर्ण सुरक्षा प्रदान करना है। रक्षा विशेषज्ञों का कहना है कि वो शत्रु विमान को जो है 50 से 50 से 70 किलोमीटर की दूरी से मार गिरा सकता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी इजराइल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से किसे दूसरी बार अमेरिकी संसद प्रतिनिधि सभा का स्पीकर नियुक्त किया गया है? Option A Paul Ryan, option B Raja Krishnamoorthi, option C Nancy Pelosi, option D Pramila Jayapal. देखिए, डेमोक्रेटिक पार्टी की नैन्सी पेलोसी को कड़े मुकाबले में अमेरिकी प्रतिनिधि सभा का चौथी बार स्पीकर चुना गया है। नैन्सी पेलोसी ने जो है सोलह दो दो सौ सोलह वोट हासिल किए हैं। पेलोसी जो है 2007 में पहली बार स्पीकर बनी थी, स्पीकर चुनी गई थी सॉरी, और इस पद पर जो है चुनी जाने वाली वो पहली महिला है। स्पीकर स्पीकर अमेरिकी सदन का राजनीतिक और संसदीय जो है नेता होता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी नैन्सी पेलोसी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट ने नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया है? Option A Rahul Tyagi, option B Mohan Sachdeva, option C Anil Kumar, option D Arup Kumar Goswami. देखिए, अरूप कुमार गोस्वामी ने आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पद की शपथ ली। राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंद्रन हरिचंदन ने विजयवाड़ा में आयोजित एक संक्षिप्त कार्यक्रम में न्यायमूर्ति गोस्वामी को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। न्यायमूर्ति गोस्वामी इससे पहले सिक्किम उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर रह चुके हैं। पिछले सप्ताह उनका तबादला आंध्र प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश के तौर पर न्यायमूर्ति जे के माहेश्वरी की जगह हुआ, जो अब सिक्किम स्थानांतरित हो गए हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी अरुण कुमार गोस्वामी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में किस देश ने वर्ष 2015 के परमाणु समझौते का उल्लंघन करते हुए एक भूमिगत इकाई में 20% तक यूरेनियम का संवर्धन शुरू कर दिया है? Option A Pakistan, option B Iran, option C Bangladesh, option D Nepal.
देखिए, हाल ही में जो है ईरान ने 2015 में के परमाणु समझौते का उल्लंघन करते हुए एक भूमिगत इकाई के 20 प्रतिशत तक यूरेनियम का संवर्धन शुरू कर दिया है। इस बीच अमेरिका ने ईरान से बढ़ते सुरक्षा खतरों को ध्यान में रखते हुए खाड़ी क्षेत्र में अपने परमाणु ऊर्जा संचालित विमान वाहक पोत नितिम्स को तैनात कर तैनात करने का फैसला किया है। इस फैसले, इस समझौते के तहत जो है ईरान द्वारा वैश्विक व्यापार में अपनी पहुंच सुनिश्चित करने हेतु अपने परमाणु कार्यक्रमों की गतिविधियों पर अंकुश लगाने पर सहमति व्यक्त की गई है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी ईरान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में किसने भारतीय सेना की मानवाधिकार सेल के प्रथम अतिरिक्त महानिदेशक, जो कि मानवाधिकार का है, का पदभार संभाला है? Option A major general Gautam Chauhan, option B major Anupam Tyagi, option C major Anil Singh, option D major general Pratap Kumar. देखिए, हाल ही में जो है मेजर जनरल गौतम चौहान ने भारतीय सेना की मानवाधिकार सेल के प्रथम अतिरिक्त महानिदेशक का पदभार संभाला है। मेजर जनरल गौतम भारतीय जो चौहान है जो चौहान है भारतीय सेना के उप प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल एस के सैनी के नेतृत्व में काम करेंगे। कार्य रक्षा मंत्रालय ने अगस्त 2019 में ही मानवाधिकार सेल गठित करने की मंजूरी दे दी है। इस नए सेल का गठन मानवाधिकार के प्रति भारतीय सेना की प्रतिबद्धता को प्रकट करता है। तो इसका सही आंसर होगा option A major general Gautam Chauhan. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में भारत और किस देश के बीच निर्दिष्ट कुशल कामगारों की सहभागिता से जुड़े समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर की मंजूरी प्रदान कर दी है? ऑप्शन ए रूस, option B Japan, option C Germany, option D Iraq. देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और जापान के बीच सहयोग के समझौते पर हस्ताक्षर को मंजूरी दे दी है। यह समझौता विशिष्टतर कुशल कामगारों से संबंधित समुचित संचालन प्रणाली के लिए भागीदार की बुनियादी रूपरेखा तैयार करने के लिए किया गया है। इससे जापान के जो है चौदह निर्धारित क्षेत्रों में कार्य करने के लिए अपेक्षित कौशल और जापानी भाषा का भाषा की परीक्षा में उत्तीर्ण भारतीय कामगारों को भेजने और स्वीकार करने के बारे में सहयोग के तौर तरीके तैयार किए जा सकेंगे। जापान सरकार भारत के इन कुशल कामगारों को विशिष्टतः कुशल कामगार के रूप में निवासी का दर्जा प्रदान करेगी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी जापान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार ने किसान सूर्योदय योजना लागू की है? Option A Punjab, option B Jharkhand, option C Gujarat, option D Bihar. देखिए, गुजरात सरकार ने सिंचाई के लिए दिन के समय बिजली की आपूर्ति सुनिश्चित करने के मकसद से किसान सूर्योदय योजना की शुरुआत की है। इसके तहत जो है किसानों को आपका सुबह के पाँच बजे से सुबह पाँच बजे से रात के आपका रात के नौ बजे तक बिजली की सप्लाई किए जाने का प्रावधान है। राज्य सरकार ने जो है तेईस तक इस योजना के तहत पारेषण अवसंरचना स्थापित करने के लिए जो है आपका पैंतीस सौ पैंतीस सौ करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी गुजरात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में किस देश ने मृत्यु मृत्युदंड को जो है समाप्त कर दिया है? Option A Kazakhstan, option B Iran, option C Iraq, option D Bangladesh. देखिए, कजाकिस्तान ने जो है मृत्यु मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है। राष्ट्रपति कासिम जोमार टोकेव ने नागरिक और राजनीतिक अधिकारों पर अंतर्राष्ट्रीय वाचा के द्वितीय वैकल्पिक प्रोटोकॉल के संसदीय अनुसमर्थन पर हस्ताक्षर किए। यह दस्तावेज़ संयुक्त राष्ट्र संधि के हस्ताक्षरकर्ता को मृत्युदंड के उन्मूलन के लिए प्रतिबद्ध करता है। आपको बता दें कि कजाकिस्तान का कुछ क्षेत्र यूरोप और एशिया दोनों में आता है। क्षेत्रफल के आधार से ये दुनिया का जो है नौवां सबसे बड़ा देश है। कजाकिस्तान में शुष्क महाद्वीपीय जलवायु है, जिसका अर्थ है कि सर्दी काफी ठंडी होती है और गर्मी गर्म होती है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए कजाकिस्तान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में कौन से नगर निगम ने यूएनडीपी इंडिया के साथ भारत के पहले सामाजिक प्रभाव बॉन्ड यानी एसआईबी को सृजित करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शन ए सीतामढ़ी नगर निगम, ऑप्शन बी पिंपरी चिंचवाड़ नगर निगम, ऑप्शन सी गोरेला पेंड्रा मरवाही नगर निगम, ऑप्शन डी बिलासपुर नगर निगम। देखिए, महाराष्ट्र के पुणे जिले के पिंपरी चिंचवाड़ नगर निगम भारत के पहले सामाजिक प्रभाव बॉन्ड यानी सोशल इम्पैक्ट बॉन्ड को जारी करने वाला है। हाल ही में जो है पिंपरी चिंचवाड़ा नगर निगम ने यूएनडीपी इंडिया के साथ भारत के पहले सामाजिक प्रभाव बॉन्ड को सृजित करने में एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। भारत के पहले सामाजिक प्रभाव बॉन्ड के बारे में बात करें तो भारत के पहले सामाजिक प्रभाव बॉन्ड को सृजित करने के लिए सृजित करने की दिशा में आगे बढ़ते हुए महाराष्ट्र के पुणे जिले में पिंपरी चिंचवाड़ नगर निगम ने यूएनडीपी इंडिया के साथ एक समझौता किया है। एक अनूठे निवेश उपकरण के रूप में हुए पिंपरी चिंचवाड़ नगर निगम सामाजिक प्रभाव बॉन्ड के से जुड़े इस एक नए जनकल्याणकारी प्रोजेक्ट की पूरी लागत वहन करेगी, जो पहले से निर्धारित लक्ष्यों को पूरा कर ली हो। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी पिंपरी चिंचवाड़ नगर निगम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में भारत सरकार कौन से राज्य सरकार और न्यू डेवलपमेंट बैंक ने राज्य राज्य राजमार्ग और जिला सड़क नेटवर्क के विकास हेतु ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? इसमें तीनों हस्ताक्षर किए हैं, भारत सरकार और राज्य सरकार, ठीक है, न्यू डेवलपमेंट बैंक के साथ। तो इसका जो ऑप्शन होगा option A Tamil Nadu, option B Jharkhand, option C Chhattisgarh, option D Andhra Pradesh. देखिए, हाल ही में जो है भारत सरकार, आंध्र प्रदेश की राज्य सरकार और न्यू डेवलपमेंट बैंक ने आंध्र प्रदेश में राज्य राजमार्ग और जिला सड़क नेटवर्क के विकास हेतु ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। आंध्र प्रदेश में राज्य राजमार्ग और जिला सड़क नेटवर्क हेतु संपन्न समझौते के प्रमुख बिंदु प्रमुख बिंदु भारत सरकार, आंध्र प्रदेश की राज्य सरकार और न्यू डेवलपमेंट बैंक ने Andhra Pradesh roads and bridge reconstruction project और आंध्र प्रदेश मंडल कनेक्टिविटी एवं रूरल कनेक्टिविटी इंप्रूवमेंट प्रोजेक्ट के वित्त पोषण के लिए जो है आपका 323 मिलियन डॉलर के 330 मिलियन डॉलर के ऋण के दो समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ये परियोजनाएं आंध्र प्रदेश सरकार के सड़क और भवन विभाग के माध्यम से क्रियान्वित की जाएगी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, आंध्र प्रदेश। तो ये था इसका करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching, have a nice day, take care.